नमस्कार, मैं आचारी लुकेश धमीजा, निमरॉल जी राशी फल में आज बात करते हैं 20 दिसंबर 2021 की, मुलांक नमबर एक, जिनका जन किसी भी महीने की 1, 10, 19 या 28 तारिक को हुआ है, उनका मुलांक बनता है नमबर एक, आज का दिन पॉजिटिव सोथ से भरा रहेगा, रहकर्मियों के साथ व्यक्तिगत समंदों में सुधार होगा, और डेली लाइफ में बदलाव करने की कोशिश भी आज कर सकते हैं, यदि कुछ समस्या लगे तो शिवलिंग पर गुलाब के फूल अरपन कीजी आपको लाब मिलेगा, अब बात करते हैं मुलांक नमबर दो क जिनका जन किसी भी महीने की 2, 11, 20 या 29 तारिक को हुआ है, उनका मुलांक बनता है नमबर दो, दिन उत्तम रहेगा, नोकरी पेशा व्यक्तियों को आज प्रमोशन या इंक्रिमेंट मिलने की संभावना है, माता की खराब चल रही सेयत में भी सुधार आएगा, यदि कुछ समस्या लगे, तो शिवलिंग पर दूद अर्पित कीजी, आपको लाब मिलेगा, अब बात करते हैं मुलांक नमबर 3 की, जिनका जन किसी भी महीने की 3, 12, 21 या 30 तारिक को हुआ है, उनका मुलांक बनता है नमबर 3, घर के अनुभवी मेंबर्स बिजनस से रिलेटिड कोई ऐसा आइडिया देंगे, जो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगा, नोकरी में अपने टार्गेट्स को आज इसली अचीव कर पाएंगे, कॉन्फिडेंस में वृद्धी होगी, यदि कुछ समस्या लगे, तो विश्णु सहस्तनम का पाठ या चने की दाल जल परव करने की कोशिश करेगा, जो बाते आपने बोली ही नहीं, उसके लिए आपको दोशी ठहराया जा सकता है, आज कम बोलें और बिना कारण किसी के साथ ना उलजें, तोड़ा देहरेपूर डिसीजन लें, आज स्मोकिंग करने का भी और एलकोहल का सेवन करने से भी परेज करे अब बात करते हैं मुलांक नमबर पांच की, जिनका जन किसी भी मैने की 5, 14 या 23 तारिक को हुआ है, उनका मुलांक बनता है नमबर पांच, बिजनस में नई इन्वेस्टमेंट करने का विचार बना सकते हैं, मन किसी बात को लेकर आज चिंतित और अशांत रहेगा, ओफिस में चल रही प्राब्लम्स को अपनी क्रिटिविटी और लॉजिकल पावर से दूर कर पाएंगे, यदि कुछ समस्या लगे तो हरे रंग के कपड़े दान कीजिए आपको लाब मिलेगा, अब बात करते हैं मुलांक नमबर 6 की, जिनका जन किसी भी मैने की 6, 15 या 24 तारिक को हुआ है, उनका मुलांक बनता है नमबर 6, वाइफ की खुशी के लिए गरेलू सुख सुविदाओं की खरीदारी में पैसा व्याई करेंगे, आज किसी ऐसे व्यक्ति की तरफ आकरशित होंगे, जिसके शौक और दिमागी सोच बिलकुल आपके जैसी होगी, यदि कुछ सम का सामना करना पड़ सकता है, अपनी हेल्थ को लेकर थोड़ा सचेत रहिए, किसी संक्रमन से पीडित हो सकते हैं, ऐसे लोगों से दूर रहें, जो आपकी डिगनिटी को ठेस पहुचा सकते हैं, संतान की संगती पर भी नजर रखने की आज आज आविशकता है, यदि कुछ समस्या लगे, तो पीपल के पेड की सेवा करना, उनको जल देना आपको लाब देगा, अब बात करते हैं मुलांक नमबर आठ की, जिनका जन किसी भी महीनी की आठ सत्रा या चब्विस तारीक को हुआ है, उनका मुलांक बनता है नमबर आठ, कानूनी मामलों में सफलता मिल किलने की संभावना है, किसी रिलेटिव से जूर से अधिक उमीद रखने से निराशा हाथ लगेगी, बिजनस में कोई भी डिसिजन लेते समय जल्दबाजी ना करें, वरना लॉस उठाना पड़ सकता है, यदि कुछ समस्या लगे, तो घर में जंग लगातियार, निकाल द कोई क्लोस फरेंट आपके बिजनस में इन्वेस्टमेंट भी कर सकता है, आज हाई बीपी की प्रॉब्लम परिशान कर सकती है, स्टूडन्स के लिए आज का दिन अच्छा और शुपकारी रहने वाला है, यदि कुछ समस्या लगे, तो हनुमान चली साका पाठ कीजिए, आ आज हमने बात की, 20 दिसंबर के राशीफल की, कल मिलते हैं 21 दिसंबर के साथ, नमस्कार